नमस्कार, आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे INCOME TAX रिटर्न जो फाइल करते हैं वो चार टाइप का होता है, वन टू थ्री फोर। तो आपको कौन सा INCOME TAX रिटर्न फाइल करना है, आप कौन से दायरे में आते हैं, ये सारी चर्चा हम आज की वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा मिले। तो ये सारी डिटेल मैं आपको ऑथेंटिक बताऊंगा। तो चलते हैं INCOME TAX डिपार्टमेंट की साइट पर, जहां पर सब डिटेल दी हुई है, जहां से आप देख सकेंगे। मैं आपकी हेल्प करूंगा पूरी कि आपको कौन सा ITR भरना है। तो चलिए चलते हैं INCOME TAX डिपार्टमेंट की साइट पर। हम पहुंच चुके हैं INCOME TAX डिपार्टमेंट की साइट पर। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। <clears throat> जो भी वेतनभोगी लोग हैं जिनको सैलरी मिलती है वो चार टाइप के ITR फाइल कर सकते हैं। पहला है ITR वन, जिसको सहज भी बोला जाता है। ये किन व्यक्तियों के लिए लागू है मैं इसमें बता देता हूँ। यह रिटर्न एक निवासी के लिए लागू है, मतलब जो भारत का नागरिक हो, जिसकी कुल आय निम्नलिखित में से किसी भी स्रोत से 50 लाख रुपए तक हो। मतलब जिनकी आय 50 लाख रुपए तक होती है उनको ITR वन फाइल करना होता है। अब इसमें कौन-कौन से आते हैं 50 लाख में, देखो वो आय कैसे हो सकती है। एक तो आप वेतन या पेंशन से हो सकती है आपकी। One house property, house property हो सकती है, लेकिन एक ही घर से आय होनी चाहिए वो आपकी, जैसे किराए पर हो लेकिन वो एक ही घर होना चाहिए, वन हाउस प्रॉपर्टी है। अन्य स्रोत कौन-कौन से आते हैं इसमें, ब्याज, पारिवारिक पेंशन या लाभांश, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। और है पाँच हज़ार रुपये तक की आप कृषि की आय, वो केवल पाँच हज़ार रुपये तक होनी चाहिए, उससे ज़्यादा है तो आप ITR वन में वो फाइल नहीं कर सकेंगे। ये चारी, ये सारी चीज़ें तो ITR वन फाइल करनी। अब देखो कौन लोग हैं जो नीचे ITR file वन फाइल नहीं कर सकता, नीचे दी गई है। ITR का वन का उपयोग कोई ऐसा व्यक्ति नहीं कर सकता। अब देखो कौन कौन जो ITR file वन फाइल नहीं कर पाएंगे, वो है किसी कंपनी में निदेशक है। अगर कोई व्यक्ति कंपनी का डायरेक्टर है तो वो ITR वन फाइल नहीं कर सकेगा। पिछले वर्ष के दौरान किसी भी समय कोई गैर सूचीबद्ध इक्विटी शेयर रखता है, ऐसे शेयर जिसने खरीदे वो सूचीबद्ध नहीं है इक्विटी में, वो भी ये ITR फाइल नहीं कर सकता। कोई संपत्ति हो भारत के बाहर, अगर भारत से बाहर कोई संपत्ति है विदेश में तो वो भी ITR वन फाइल नहीं कर सकता।
भारत के बाहर स्थित किसी भी खाते पर हस्ताक्षर करने का अगर किसी के पास अधिकार है तो वो भी I T R one file नहीं कर सकता। भारत के बाहर किसी भी आय का अगर कोई स्रोत है तो वो भी I T R one file नहीं कर सकता। एक है, एक ऐसा व्यक्ति जिसके मामले में कर कटौती की गई है यूएस एक सौ चौरानवे एन। एक व्यक्ति जिसके मामले में ईएसओपी पर भुगतान कर कटौती को स्थगित कर दिया गया है। मतलब ये है, ये वन नाइन्टी फोर वन वो है जिसमें किसी ने अपने अकाउंट से एक करोड़ से ज़्यादा रुपए विड्रॉ किए हैं तो वो इसके अंतर्गत आता है, तो वो भी ये ITR फाइल नहीं कर सकता। और नीचे एक दिया हुआ है, जिसके पास आय के किसी भी शीर्ष के तहत आगे की जाने वाली कोई हानि या हानि है, मतलब कोई कोई लॉस हो रहा है आपको पीछे से, ऐसा अगर आपके पास कोई है कंपनी वगैरह जिसमें ऐसा लॉस हो रहा है तो वो आप इसमें फाइल नहीं कर सकते, जो पीछे से कोई लॉस चला रहा है। ये तो हो गई I T R one की बात, कौन भर सकता है कौन नहीं भर सकता। अब आता है I T R two. ये रिटर्न व्यक्तिगत इंडिविजुअल है और हिंदू अविभाजित परिवार एच यू एफ के लिए लागू है। I T R one तो केवल इंडिविजुअल इंडिविजुअल होता है, ये एच यू एफ भी है, हिंदू अविभाजित परिवार पर भी ये लागू है। अब इसमें क्या है, कौन कौन भर सकता है। व्यवसाय या पैसे के लाभ और लाभ शीर्ष के तहत आय न होना, मतलब व्यवसाय से अगर कोई बिजनेस है, बिजनेस वाला ये I T R to नहीं भर सकता और बाकी सब भर सकते हैं। अगर कोई कंपनी का डायरेक्टर होता है वो भी भर सकता है। I T R one दाखिल करने के लिए कौन पात्र नहीं है वो ये I T R file कर सकता है। एक तो वो व्यक्ति नहीं भर सकता जिसके पास जो बिजनेसमैन हो वो नहीं भर सकता I T R to. और वो कौन कौन भर सकता है, जो I T R one नहीं भर सकता वो ये I T R file कर सकता है। इसमें एक ही शर्त है कि अगर बिजनेस है तो वो इसमें फाइल नहीं कर पाएगा। अब आता है I T R तीन। इसमें वो ये ये रिटर्न व्यक्तिगत और हिंदी अविभाजित परिवार के लिए लागू है, एच यू एफ के लिए। इसमें क्या है अलग चीज़, ये जो बिजनेसमैन है वो भी ये I T R भर सकता है। और इसको कौन कौन भर सकता है, जो I T R एक, दो और चार नहीं भर सकता वो ये I T R तीन भर सकता है। अब आता है चौथा I T R, जिसको सुगम के नाम से भी जाना जाता है। इसमें क्या है, यह रिटर्न एक व्यक्ति या हिंदू अविभाजित परिवार के लिए लागू है जो सामान्य रूप से निवासी नहीं है या एक फर्म के अलावा अन्य निवासी है, जो एक निवासी है जिसकी आय पचास लाख तक है और व्यवसाय पेशे से जिसकी गणना अनुमानित आधार पर की जाती है और निम्न में से किसी भी स्रोत से आय है, जैसे वेतन, पेंशन, वन हाउस प्रॉपर्टी, अन्य ब्याज, पारिवारिक पेंशन, लाभांश और पाँच हज़ार तक आपकी एग्रीकल्चर आय है तो वो इसको भर सकता है। अब देखो कौन व्यक्ति है जो I T R four file नहीं कर सकता। किसी कंपनी में जो डायरेक्टर है, निदेशक है, जैसा I T R one में है, पिछले वर्ष के दौरान जिसने एक गैर सूचीबद्ध इक्विटी वाला है, कोई संपत्ति अगर भारत से बाहर है वो, और भारत से बाहर कोई आय का स्रोत हो, एक ऐसा व्यक्ति जिसके मामले में ई एस ओ पी वो ये पर कर का भुगतान या कटौती स्थगित कर दी गई है, आय के किसी शीर्ष के तहत आगे ले जाया जाने वाला नुकसान जिसके कोई पिछले वर्ष का या नुकसान या हानि है। कृपया ध्यान दें, एक बात और बताई गई है यहाँ पर, I T R four सुगम अनिवार्य नहीं है, ये एक सरलीकृत रिटर्न फॉर्म है जिसके उपयोग एक निर्धारित द्वारा अपने विकल्प पर किया जा सकता है। यदि वह व्यवसाय या पेशे से लाभ या लाभ की घोषणा करने के लिए धारा चौवालीस ए डी, चौवालीस ए डी ए या चौवालीस ए ई के तहत अनुमानित आधार पर योग्य है। ये है I T R one two three four कौन कौन फाइल कर सकते हैं। उम्मीद है साथियों आपको वीडियो ने आपकी काफ़ी हेल्प की है। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और जो ये नियम है इनका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिसे आप जाकर आसानी से देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद।